चलना पड़ता है अंगारों पर इतिहास रचने को, चलना पड़ता है अंगारों पर इतिहास रचने को। बिना ताकत झोंके तो एक जर्रा भी हिल नहीं सकता। संघर्ष ही दिलाता है एक इंसान को मुकाम उसका, संघर्ष ही दिलाता है एक इंसान को मुकाम उसका। बिना मेहनत के कोई फल मिल नहीं सकता। नमस्कार दोस्तों, मैं अरशद आपका स्वागत करता हूं। यदि आप Uttar Pradesh R O A R O अर्थात समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2016 या आने वाले समीक्षा अधिकारी के नए वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ध्यान रहे, बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मेरे प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द भाग-2। तो पहला पॉइंट है, जिसके चार पद हैं, जिसके चार पद हैं, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिसके चार पद हैं इसके लिए एक शब्द है चतुष्पद। याद रखिएगा चतुष्पद, जिसके चार पद हैं इसके लिए एक शब्द क्या है? चतुष्पद है। अगला पॉइंट है, जिसके पाड़ी में चक्र हो, जिसके पाड़ी में चक्र हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिसके पाड़ी में चक्र हो इसके लिए एक शब्द है चक्रपाड़ी। क्या हो जाएगा? चक्रपाड़ी हो जाएगा। अगला पॉइंट है, चक्र को धारण करने वाला, चक्र को धारण करने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो चक्र को धारण करने वाला, इसके लिए एक शब्द है चक्रधारी। क्या हो जाएगा? चक्रधारी हो जाएगा। अगला पॉइंट है गद्य पद्य मिश्रित काव्य, गद्य और पद्य मिश्रित काव्य, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो गद्य और पद्य मिश्रित काव्य के लिए एक शब्द है चंपू। क्या है? चंपू है। अगला पॉइंट देख लेते हैं, जो दूसरों में केवल दोषों को ही खोजता है, जो दूसरों में केवल दोषों को ही खोजता है, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? छिद्रान्वेषी, छिद्रान्वेषी हो जाएगा, जो दूसरों में केवल दोषों को ही खोजता है। अगला पॉइंट है, जिसका जन्म जल में हुआ हो, जिसका जन्म जल में हुआ हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जलज, जलज या कमल। तो याद रखिएगा जलज अर्थात कमल, जिसका जन्म जल में हुआ हो, तो याद रखिएगा जलज या कमल। अगला पॉइंट है, जो जन्म से ही अंधा है, जो जन्म से ही अंधा है, इसके लिए एक शब्द बताना है, तो जो जन्म से ही अंधा है, इसके लिए एक शब्द है जन्मांध। क्या हो जाएगा? जन्मांध हो जाएगा। जो जन्म से ही अंधा है, इसके लिए एक शब्द क्या है? जन्मांध। अगला पॉइंट है, इंद्रियों को जीतने वाला, इंद्रियों को जीतने वाला, इसके लिए एक शब्द बताना है, तो इंद्रियों को जीतने वाला, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा जितेंद्रिय। क्या हो जाएगा? जितेंद्रिय हो जाएगा। इंद्रियों को जीतने वाला, इसके लिए एक शब्द है जितेंद्रिय। अगला पॉइंट है जठर, पेट की अग्नि, जठर अर्थात जठर की अग्नि या पेट की अग्नि, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो जठराग्नि हो जाएगा। जठराग्नि, पेट की अग्नि को या जठर की अग्नि के लिए एक शब्द क्या है? जठराग्नि है। अगला पॉइंट है जान से मारने की इच्छा। जान से मारने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिज्ञासा। क्या हो जाएगा? जिज्ञासा हो जाएगा। जान से मारने की इच्छा, जिज्ञासा। अगला है जीतने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जीतने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द है जिगीषा। जीतने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिगीषा हो जाएगा। जानने की इच्छा, अगला पॉइंट है जानने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिज्ञासा हो जाएगा। यहाँ जो जान से मारने की इच्छा था तो ये क्या था? जिज्ञासा। यहाँ जो है, और ये क्या है? जिज्ञासा, ये जानने की इच्छा है। अगला पॉइंट है जो जल में चलने फिरने वाला हो, जो जल में चल, चलने फिरने वाला हो, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो जलचर। जो जल में चलने फिरने वाला हो, इसके लिए एक शब्द है जलचर है। अगला है जो जीना चाहता है, इसके लिए एक शब्द बताना है। जो जीना चाहता है, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसके लिए एक शब्द होगा जीविशु। जो जीना चाहता है, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? जिजीविशु, माफ करिएगा, जिजीविशु हो जाएगा। अगला पॉइंट है जो जरायु अर्थात गर्भ की थैली से जन्म लेता है, जो जरायु अर्थात गर्भ की थैली से जन्म लेता है, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जरायुज हो जाएगा, जरायुज। चलिए अगला देख लेते हैं, जो जानना चाहता है, इसके लिए एक शब्द बताना है। जो जानना चाहता है, इसके लिए एक शब्द है जिज्ञासु। जो जानना चाहता है, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? जिज्ञासु हो जाएगा। अगला पॉइंट है जो यान जल में चलता है, जो यान जल में चलता है, इसके लिए एक शब्द बताना तो जलयान। जो यान जल में चलता है, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? जलयान हो जाएगा। अगला पॉइंट है जिंदा रहने या जीने की इच्छा, जिंदा रहने की इच्छा या जीने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द बताना है। जिंदा रहने की इच्छा या जीने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो इसके लिए एक शब्द हो जाएगा जिजीविषा, जिजीविषा। और जो जीना चाहता है, इसके लिए एक शब्द क्या था? जीविशु था। जो जीना चाहता है, इसके लिए एक शब्द है जीविशु। और आ, जिंदा रहने या जीने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? जिजीविषा हो जाएगा। अगला पॉइंट है जिसके पास अपार धन संपत्ति हो, जिसके पास अपार धन संपत्ति हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो टकैत, टकैत हो जाएगा। जिसके पास अपार धन संपत्ति, उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? टकैत हो जाएगा। वह साधना जिसके द्वारा तत्व ज्ञान प्राप्त हो, वह साधना जिसके द्वारा तत्व ज्ञान प्राप्त हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? वह साधना जिसके द्वारा तत्व ज्ञान प्राप्त हो, इसके लिए एक शब्द होगा तत्वबोधनी, तत्व बोधनी हो जाएगा। अगला पॉइंट देख लेते हैं, जिसका तेज नष्ट हो गया हो, जिसका तेज नष्ट हो गया हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिसका तेज नष्ट हो गया हो, इसके लिए एक शब्द होगा तेजोहत या श्रीहत, तेजोहत या श्रीहत हो जाएगा, जिसका तेज नष्ट हो गया हो।
वेग पूर्वक गमन करने वाला, वेग पूर्वक गमन करने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या है? तुरंग है, तुरंग। वेग पूर्वक गमन करने वाला, इसके लिए एक शब्द है तुरंग है। तुलना करने योग्य, तुलना करने योग्य, इसके लिए एक शब्द क्या है? तो तुलनीय है, तुलनीय। तुलना करने योग्य, इसके लिए एक शब्द क्या है? तुलनीय। अगला पॉइंट है तैरने की इच्छा, तैरने की इच्छा तो तितीर्षा हो जाएगा, तितीर्षा। तैरने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तितीर्षा हो जाएगा। अगला पॉइंट है जो तर्कशास्त्र जानता हो, जो तर्कशास्त्र जानता हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? तो तार्किक या तर्कशास्त्री, तार्किक या तर्कशास्त्री हो जाएगा। जो तर्कशास्त्र जानता हो तो तार्किक या तर्कशास्त्री। अगला पॉइंट है वह पुत्र जो शास्त्र या विधि द्वारा अपनाया गया हो, वह पुत्र जो शास्त्र या विधि द्वारा अपनाया गया हो, वह पुत्र जो शास्त्र या विधि द्वारा अपनाया गया हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? दत्तक है, दत्तक। तो अगला पॉइंट देखते हैं, जिसने अपने प्राण उत्सर्ग किए हों, जिसने अपने प्राण उत्सर्ग किए हों, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिसने अपने प्राण उत्सर्ग किए हों, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा दंत प्राण, दंत प्राण हो जाएगा। अगला पॉइंट है जिसे अभय दान या सहारा दिया गया हो, जिसे अभय दान या सहारा दिया गया हो, इसके लिए एक शब्द बताना है। तो जिसे अभय दान या सहारा दिया गया हो, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा दत्त हस्त हो जाएगा, दत्त हस्त, याद रखना है दत्त हस्त। जिसे पकड़ना कठिन हो, अगला पॉइंट है जिसे पकड़ना कठिन हो, तो इसके लिए एक शब्द क्या होगा? जिसे पकड़ना कठिन हो, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो दुद्धर हो जाएगा। थोड़ा सा कठिन है, इसको समझिएगा। जिसको पकड़ना कठिन हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? दुद्धर है, दुद्धर। अगला पॉइंट देखिए, पहले या एक बार कही हुई बात फिर से कहना, पहले या एक बार कही हुई बात फिर से कहना, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो द्विरुक्ति हो जाएगा। पहले या एक बार कही हुई बात फिर से कहना, पहले या एक बार आ, कही हुई बात को फिर से कहना, इसके लिए एक शब्द क्या है? द्विरुक्ति है। इसको जो है थोड़ा सा कठिन है, इसको समझ लीजिएगा। जिसे पकड़ना कठिन तो दुद्धर हो जाएगा। अगला पॉइंट है जिसे कठिनाई से जाना जा सके, जिसे कठिनाई से जाना जा सके, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो दुर्गीय हो जाएगा। जिसे कठिनाई से जाना जा सके, इसके लिए एक शब्द क्या है? दुर्गीय है। अगला पॉइंट है जो देने योग्य है, जो देने योग्य है, इसके लिए एक शब्द क्या है? दे। जो देने योग्य है, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा दे। अगला पॉइंट है हिंदी की लिपि, हिंदी की लिपि, इसके लिए एक शब्द क्या है? देवनागरी है। हिंदी की लिपि, इसके लिए क्या हो जाएगा? देवनागरी हो जाएगा। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं, दाव या जंगल की अग्नि, दाव अर्थात जंगल की अग्नि, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो दावाग्नि हो जाएगा, दावाग्नि। याद रखिएगा, दाव या जंगल की अग्नि, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? दावाग्नि हो जाएगा। अगला पॉइंट है, जो कठिनाई से समझ में आता है या जो शीघ्र समझ में ना आए, जो कठिनाई से समझ में आता है या जो शीघ्र समझ में ना आए, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? दुर्बोध हो जाएगा, दुर्बोध। जो कठिनाई से समझ में आता है या जो शीघ्र समझ में ना आए, इसके लिए एक शब्द क्या? दुर्बोध है। अगला पॉइंट है, वह मार्ग जो चलने में कठिनाई पैदा करता है, जहां पहुंचना कठिन हो। तो बताना वह मार्ग जो कठिनाई, जो चलने में कठिनाई पैदा करता है या जहां पहुंचना कठिन हो, इसके लिए एक शब्द बताना है। तो वह मार्ग जो चलने में कठिनाई पैदा करता है या जहां पहुंचना कठिन हो, इसके लिए एक शब्द दुर्गम। अगला पॉइंट है, दोनों पक्षों की भाषा समझने वाला, दोनों पक्षों की भाषा समझने वाला, इसके लिए एक शब्द बताना है। तो दोनों पक्षों की भाषा समझने वाला, इसके लिए एक शब्द दुर्भाषित, क्या दुभाषी, माफ करिएगा दुभाषी है, दुभाषी मतलब दो भाषा और दोनों पक्षों की भाषा समझने वाला, दुभाषी। अगला पॉइंट है दीक्षा, अर्थात शिक्षा की समाप्ति पर दिया जाने वाला उपदेश। दीक्षा या शिक्षा की समाप्ति पर दिया जाने वाला उपदेश, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसके लिए एक शब्द हो जाएगा दीक्षांत भाषण। दीक्षा अर्थात शिक्षा की समाप्ति पर दिया जाने वाला उपदेश, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? दीक्षांत भाषण हो जाएगा, दीक्षांत भाषण। अगला पॉइंट है पुत्री का पुत्र, पुत्री का पुत्र, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो पुत्री का पुत्र, इसके लिए एक शब्द होगा दौहित्र हो जाएगा, दौहित्र। अगला है पुत्री की पुत्री, इसके लिए क्या है एक शब्द? तो पुत्री की पुत्री के लिए है दौहित्री है, और पुत्री का पुत्र दौहित्र हो जाएगा। अगला पॉइंट देख लेते हैं, दिन के बाद दिन, दिन के बाद दिन, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो दिन के बाद दिन, इसके लिए एक शब्द है दिनानुदिन, दिनानुदिन हो जाएगा, दिन के बाद दिन अर्थात दिनानुदिन हो जाएगा। अगला पॉइंट है दो पदों अर्थात पैरों वाला, दो पदों अर्थात पैरों वाला, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो द्विपद हो जाएगा, इसके लिए एक शब्द है द्विपद। अगला है जिस स्त्री का भाग्य खराब हो, जिस स्त्री का भाग्य खराब हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? तो दुर्भागा हो जाएगा। जिस स्त्री का भाग्य खराब हो, इसके लिए एक शब्द है दुर्भागा। जिसका जन्म दीप में हुआ हो, जिसका जन्म दीप में हुआ हो, इसके लिए एक शब्द है द्वैपायन, द्वैपायन। तो याद रखिएगा जिसका जन्म दीप में हुआ, इसके लिए एक शब्द है द्वैपायन है। देखने की इच्छा, अगला पॉइंट है देखने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो दिदृच्छा, दिदृच्छा हो जाएगा, देखने की इच्छा दिदृच्छा।
अगला देख लेते हैं, अगला पॉइंट है देने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो देने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द है दितसा। देने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा दितसा हो जाएगा। अगला पॉइंट दूर तक देखने वाला, दूर तक देखने वाला दूरदर्शी, इसके लिए एक शब्द है दूरदर्शी। दूर तक देखने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या है? दूरदर्शी है। दो वेदों को जानने वाला, दो वेदों को जानने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? द्विवेदी हो जाएगा, द्विवेदी। दो वेदों को जानने वाला, इसके लिए एक शब्द है द्विवेदी। जो दमन योग्य हो, जो दमन योग्य हो, इसके लिए एक शब्द है दमनीय। याद रखिएगा, जो दमन योग्य हो, इसके लिए एक शब्द है दमनीय। जिसको लाघना कठिन हो, अगला पॉइंट है जिसको लागना कठिन हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? तो दुर्लभ्य, दुर्लभ्य हो जाएगा, दुर्लभ्य। याद रखिएगा, जो देखने वाला है, जो देखने वाला है, इसके लिए एक शब्द है दर्शक। जो देखने वाला है, इसके लिए एक शब्द दर्शक है। जो केवल दूध पीता हो, जो केवल दूध पीता हो, तो इसके लिए एक शब्द दुग्धहारी, दुग्धहारी हो जाएगा। जो केवल दूध पीता हो, इसके लिए एक शब्द है दुग्धहारी है। अगला पॉइंट देखते हैं, जिसे कठिनाई से भेदा जा सके, जिसे कठिनाई से भेदा जा सके, इसके लिए एक शब्द है दुर्भेद। जिसे कठिनाई से भेदा जा सके, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? दुर्भेद हो जाएगा। अगला देखिए, जिसका दमन कठिन हो, जिसका दमन कठिन हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? दुर्दम्य। जिसका दमन कठिन हो, इसके लिए एक शब्द है दुर्दम्य है। जिस समय मुश्किल से भिक्षा मिलती है, जिस समय मुश्किल से भिक्षा मिलती है, इसके लिए एक शब्द बताना है। जिस समय मुश्किल से भिक्षा मिलती है, इसके लिए दुर्भिक्ष, एक शब्द क्या है? दुर्भिक्ष है। जिसने किसी विषय में चित्त लगा दिया है, जिसने किसी विषय में चित्त लगा दिया है, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिसने किसी विषय में चित्त लगा दिया है, इसके लिए एक शब्द है दत्त चित्त। क्या है? दत्त चित्त है। जिसके दस आनन हो, ये तो बच्चों वाला सवाल है, जिसके दस आनन हो अर्थात दसानन, दसान, दसानन माने रावण। जो कठिनाई से पचता है, अगला पॉइंट देख लेते हैं, जो कठिनाई से पचता है, इसके लिए एक शब्द बताना है। तो जो कठिनाई से पचता है, इसके लिए एक शब्द है दुष्पाच्य। क्या हो जाएगा? दुष्पाच्य हो जाएगा। जो बड़े कष्ट से निवारित किया जा सके, जो बड़े कष्ट से निवारित किया जा सके, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जो बड़े कष्ट से निवारित किया जा सके, इसके लिए एक शब्द है दुर्निवार, दुर्निवार हो जाएगा। जो द्वार की रक्षा करता है, जो द्वार की रक्षा करता है, इसके लिए एक शब्द क्या है? द्वारपाल है। जो द्वार की रक्षा करता है, इसके लिए एक शब्द क्या है? द्वारपाल है। जिसे बस में करना कठिन हो, अगला देखिए, जिसे बस में करना कठिन हो, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो आज जिसे बस में करना कठिन हो, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा दुर्धर्ष, दुर्धर्ष हो जाएगा। जो विलंब से काम करे, जो विलंब से काम करे तो दीर्घसूत्री, इसके लिए एक शब्द है दीर्घसूत्री। जो विलंब से काम करे इसके लिए एक शब्द है दीर्घसूत्री। जो आसानी से उपलब्ध ना हो, अगला पॉइंट देखिए, जो आसानी से उपलब्ध ना हो इसके लिए एक शब्द क्या होगा? जो, जो आसानी से उपलब्ध ना हो इसके लिए एक शब्द दुर्लभ, दुर्लभ है, याद रखिएगा, जो आसानी से उपलब्ध ना हो इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? दुर्लभ हो जाएगा। तेज चलने वाला, तेज चलने वाला, इसके लिए एक शब्द द्रुतगामी। तेज चलने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? द्रुतगामी हो जाएगा। अगला पॉइंट है, वह यंत्र जिससे दूर की चीज पास नजर आए, वह यंत्र जिससे दूर की चीज पास नजर आए, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो दूरबीन। वह यंत्र जिससे दूर की चीज पास नजर आए, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? दूरबीन हो जाएगा। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं, बुरा आचरण करने वाला, बुरा आचरण करने वाला, इसके लिए एक शब्द होगा दुराचारी या कदाचारी। बुरा आचरण करने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? दुराचारी या कदाचारी। अगला पॉइंट है, जिसके चित्त में दृढ़ निश्चय हो, जिसके चित्त में दृढ़ निश्चय हो, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा दृढ़ निश्चयी, दृढ़ निश्चयी हो जाएगा। अगला पॉइंट देखते हैं, दशरथ का पुत्र। अगला पॉइंट है दशरथ का पुत्र, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो दशरथ का पुत्र, इसके लिए एक शब्द है दाशरथी, दाशरथी हो जाएगा। जो कठिनाई से साधा जा सके, जो कठिनाई से साधा जा सके, इसके लिए एक शब्द है दुस्साध्य, दुस्साध्य हो जाएगा। जो कठिनाई से साधा जा सके इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? दुस्साध्य हो जाएगा। अगला है दो बार जन्म लेने वाला, दो बार जन्म लेने वाला, इसके लिए एक शब्द होगा द्विज। दो बार जन्म लेने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? द्विज हो जाएगा। अगला पॉइंट है जो देखने योग्य हो, जो देखने योग्य हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जो देखने योग्य है इसके लिए एक शब्द हो जाएगा दृष्टव्य या दर्शनीय, दृष्टव्य या दर्शनीय हो जाएगा। अनुचित बात के लिए आग्रह, अगला पॉइंट देखिए, अनुचित बात के लिए आग्रह, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो दुराग्रह हो जाएगा। अनुचित बात के लिए आग्रह अर्थात दुराग्रह हो जाएगा। अगला है अपने धर्म से गिरा हुआ, अपने धर्म से गिरा हुआ, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो धर्मच्युत हो जाएगा। अपने धर्म से गिरा हुआ धर्मच्युत हो जाएगा। अगला पॉइंट देखिए, जो धर्माचरण करता है, जो धर्माचरण करता है, इसके लिए एक शब्द क्या है? तो धर्मात्मा। जो धर्माचरण करता है इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? धर्मात्मा हो जाएगा, धर्मात्मा। दौड़ने वाला, दौड़ने वाला, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा धावक। दौड़ने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? धावक हो जाएगा। धनुष धारण करने वाला, अगला पॉइंट है धनुष धारण करने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो धनुष धारण करने वाला, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा धनुर्धर, धनुर्धर हो जाएगा। किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु, किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा धरोहर या थाती या अमानत। याद रखिएगा धरोहर हो जाएगा या थाती या अमानत, किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु। अगला पॉइंट है जो धीरज धारण करता है, जो धीरज धारण करता है, इसके लिए एक शब्द बताना है तो धीर या धैर्यवान हो जाएगा, धीर या धैर्यवान। जो धीरज धारण करता है इसके लिए एक शब्द हो जाएगा धीर या धैर्यवान हो जाएगा। श्रेष्ठ गुणों से संपन्न सूरवीर नायक। अगला देखिए, श्रेष्ठ गुणों से संपन्न सूरवीर नायक, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो धीरोदात्त हो जाएगा, धीरोदात्त। श्रेष्ठ गुणों से संपन्न सूरवीर नायक, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? धीरोदात्त हो जाएगा। अगला पॉइंट है सूरवीर किंतु अभिमानी नायक, सूरवीर किंतु अभिमानी नायक, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? धीरो धीरोद्दत धीरोद्दत हो जाएगा, धीरोद्दत। सूरवीर किंतु अभिमानी नायक धीरोद्दत, धीरोद्दत हो जाएगा। अगला पॉइंट देख लेते हैं, ध्यान देने योग्य, ध्यान देने योग्य, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो ज्ञातव्य हो जाएगा, ज्ञातव्य हो जाएगा। ध्यान देने योग्य, इसके लिए एक शब्द क्या है? तो ध्यातव्य, ध्यातव्य हो जाएगा। ध्यान देने योग्य, इसके लिए एक शब्द है ध्यातव्य। अगला पॉइंट है ऋण ना चुकाने वाला, ऋण ना चुकाने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो ऋण ना चुकाने वाला, इसके लिए एक शब्द है नादिहंद, नादिहंद, थोड़ा सा कठिन है, नादिहंद। अगला देखिए, जिसके शरीर पर आघात ना लगे, जिसके शरीर पर आघात ना लगे, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो नासे तुद, नाशे तुद हो जाएगा। जिसके शरीर पर आघात ना लगे, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा नासे तुद। अगला देखिए, जो बड़ों का आदर करना ना जानता हो, जो बड़ों का आदर करना ना जानता हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो निरीश हो जाएगा, निरीश। जो बड़ों का आदर करना ना जानता हो, इसके लिए एक शब्द है निरीश है। अगला देखिए, जिसका कोई उद्देश्य ना हो, जिसका कोई उद्देश्य ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो निरुद्देश्य हो जाएगा। जिसका कोई उद्देश्य ना हो तो इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? निरुद्देश्य हो जाएगा। अगला पॉइंट देखिए, जिसके हाथ में कोई उधम या काम ना हो, जिसके हाथ में कोई उधम या काम ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो निरुधम हो जाएगा, निरुधम। जिसके हाथ में कोई उधम या काम ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? निरुधम है।
अगला है, जिसके मन में मत्सर या ईर्ष्या ना हो, जिसके मन में मत्सर या ईर्ष्या ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो निर्मत्सर हो जाएगा, निर्मत्सर। जिसके अवयव ना हो, इसके लिए एक शब्द बताना, जिसके अवयव ना हो तो निर्वयव, निर्वयव हो जाएगा। अगला देखिए, जिस काम के लिए धन ना दिया जाए, जिस काम के लिए धन ना दिया जाए, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिस काम के लिए धन ना दिया जाए, इसके इसका जो है एक शब्द हो जाएगा निःशुल्क हो जाएगा, निःशुल्क। तो याद रखिएगा, जिस काम के लिए धन ना दिया जाए इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? निःशुल्क हो जाएगा। अगला पॉइंट है, जिसके संतान ना हो, जिसके संतान ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो निस्संतान हो जाएगा, निस्संतान। अगला पॉइंट देखिए, जिसको कोई इच्छा अर्थात स्पृहा ना हो, जिसको कोई इच्छा या स्पृहा ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो निष्प्रिहा, निष्प्रिहा हो जाएगा। जिसको कोई इच्छा या स्पृहा ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? निष्प्रिहा है। अगला पॉइंट है, अर्धरात्रि का समय, अर्धरात्रि का समय, इसके लिए एक शब्द है निशीथ। अर्धरात्रि का समय, इसके लिए एक शब्द क्या है? निशीथ है। रंग मंच पर पर्दे के पीछे का स्थान, देखिए रंग मंच पर पर्दे के पीछे का स्थान, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? रंग मंच पर पर्दे के पीछे का स्थान नेपथ्य हो जाएगा, नेपथ्य। अगला पॉइंट देख लेते हैं, आजीवन ब्रह्मचर्य का व्रत लेने वाला, आजीवन ब्रह्मचर्य का व्रत लेने वाला, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा नैष्ठिक। आजीवन ब्रह्मचर्य का व्रत लेने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? नैष्ठिक हो जाएगा। अगला पॉइंट है, जिसका उदय हाल में हुआ हो, जिसका उदय हाल में हुआ हो, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा नवोदित हो जाएगा, नवोदित। जिसका उदय हाल में हुआ हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? नवोदित है। जिसकी कोई अवधि निश्चित ना हो, अगला पॉइंट देखिए, जिसकी कोई अवधि निश्चित ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो निरावधि हो जाएगा, निरावधि। अगला है, जिसमें हानि या अनर्थ का डर ना हो, जिसमें हानि या अनर्थ का डर ना हो, इसके लिए एक शब्द है निरापद। जिसमें हानि या अनर्थ का डर ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? निरापद है, निरापद। अगला पॉइंट देख लेते हैं, आज जिसमें जीव अर्थात जीवन ना हो, जिसमें जीव अर्थात जीवन ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो निर्जीव हो जाएगा, निर्जीव। जिसमें जीव अर्थात जीवन ना हो, इसके लिए एक शब्द है निर्जीव है। अगला पॉइंट है, जहां एक भी मनुष्य ना हो, जहां एक भी मनुष्य ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो निर्जन हो जाएगा, निर्जन। जहां एक भी मनुष्य ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? निर्जन है। अगला पॉइंट है, नई ब्याही वधू या जिस स्त्री का विवाह अभी हुआ हो, नई ब्याही वधू या जिस स्त्री का विवाह अभी हुआ हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो नववधू या नवोढ़ा, नववधू या नवोढ़ा। याद रखिएगा, नई ब्याही वधु या जिस स्त्री का विवाह अभी हुआ उसके लिए एक शब्द क्या है? तो नववधु या नवोढ़ा हो जाएगा। अगला पॉइंट है, जिसका उत्साह नष्ट हो गया हो, जिसका उत्साह नष्ट हो गया हो, इसके लिए एक शब्द बताना है तो निरुत्साह। क्या हो जाएगा? निरुत्साह हो जाएगा। जिसका उत्साह नष्ट हो गया हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? निरुत्साह है। अगला पॉइंट है, जो नीति का विशेष ज्ञाता हो, जो नीति का विशेष ज्ञाता हो, इसके लिए आपको एक शब्द बताना है। तो जो नीति का विशेष ज्ञाता हो, इसके लिए एक शब्द है नीतिज्ञ। क्या हो जाएगा? नीतिज्ञ हो जाएगा। जिसको कहीं आश्रय नहीं हो, जिसको कहीं आश्रय नहीं हो, इसके लिए एक शब्द है निराश्रय। निराश्रय याद रखिएगा, जिसको कहीं आश्रय ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? निराश्रय है। अगला पॉइंट, जिसको लज्जा नहीं हो, जिसको लज्जा नहीं हो, इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो निर्लज्ज हो जाएगा, निर्लज्ज। जिसको लज्जा नहीं हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? निर्लज्ज है। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और यदि आपको जो है अनेक शब्दों का एक शब्द वाला पीडीएफ चाहिए तो कृपया जो है आप टेलीग्राम पर Arshad Sir G.K सर्च करके और उसे ज्वाइन कर लें और सारे पीडीएफ आपको एक साथ वहीं मिल जाएंगे। अगले पार्ट में हम लोग फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।